Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between.
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मेरा नाम मीनाक्षी है और आज मैं आपको Palazzo बनाना सिखाऊंगी। अगर आप पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कर दें। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, और लाइक करने से मुझे इंस्पिरेशन मिलती है, मैं और अच्छी वीडियो आपके लिए बना करके लाती रहूँ। तो आइए यहाँ पर हम मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो ये इस तरह से आपको नाप लेना है। सबसे पहले हम यहाँ पर मैंने ये लिख लिया है, इसे आप समझ लीजिए। लेंथ है थर्टी फाइव, हिप है थर्टी सिक्स और यहाँ पर वेस्ट है थर्टी वन जो कि कमर है, ठीक। और इसी तरह से आपको लिख लेना है। अब यहाँ पर ये जो आसन है इसका मैं यहाँ पर आपको समझा देती हूँ किस तरह से लेना है, ठीक। ये मैंने यहाँ पर पूरा चार्ट बनाया है कि आपको किस तरह से यहाँ पर निशान लगाने होते हैं। और यहाँ से हम सबसे पहले क्या करते हैं, हमें नीचे से सीधा करना होता है कपड़ा और फिर हम यहाँ पर लेते हैं फोल्डिंग के लिए। मैंने वन इंच लिया है केवल फोल्ड करने के लिए। आप यहाँ पर अगर ज़्यादा फोल्ड करना पसंद करते हो तो ज़्यादा भी ले सकते हो। उसके बाद हमें लेंथ लेनी है जो यहाँ पर है थर्टी फाइव, ठीक। वन इंच नीचे लिया फोल्ड के लिए, उसके बाद मैंने यहाँ पर लेंथ ली है थर्टी फाइव इंच, इस तरह से यहाँ से यहाँ तक, ठीक। ये है हमारी थर्टी फाइव इंच। और ये ऊपर जो है ये वाला, यहाँ पर मैंने बेल्ट लिया है, ये मैंने बेल्ट के लिए अलग से लिया है और ये मैंने लिया है वन पॉइंट फाइव इंच, डेढ़ इंच की मैंने बेल्ट ली है। वो मैं आपको सिखाऊंगी जब मैं कटिंग करूँगी, निशान लगाऊंगी उस टाइम पे आपको किस हिसाब से लेना है। अब जो हमारा कपड़ा है ये टोटल, इसका हम हाफ कर देंगे बीच में से और सेंटर में हम निशान ऐसे सीधा नीचे तक लगा लेंगे, जितना भी आपका कपड़ा है उसका हाफ, ठीक। अब यहाँ से यहाँ तक ये देखिए आप, ये जो अब यहाँ से मेज़रमेंट है हमारा, ठीक। हमारा हिप है थर्टी सिक्स, उसे हम डिवाइड करेंगे फोर से तो नाइन आएगा और उसमें हम प्लस करेंगे टू पॉइंट फाइव इंच तो आएगा इलेवन पॉइंट फाइव इंच हो जाएगा, ठीक। तो ये जो आसन है, जो क्रोच एरिया है, हमें लेना है इलेवन पॉइंट फाइव इंच, ठीक। इस तरह से ये देखिए, ये ऊपर का छोड़ करके यहाँ से लेना है, बेल्ट का छोड़ देंगे, उसके बाद हमें यहाँ पर लेना है इलेवन पॉइंट फाइव इंच, ठीक। ये लंबाई हमने ली है और यहाँ पर भी इसी तरह से निशान लगा देंगे। लेंथ हमने यहाँ पर क्रोच एरिया की ली है इलेवन पॉइंट फाइव इंच।
अब ये जो नीचे है ये वाला, ये भी टोटल हमारा 11.5 इंच होगा, पर सेंटर को देखकर हमें दोनों साइड लगाना है 5.7 इंच और 5.7 इंच, ठीक। 11.5 का हाफ हो जाएगा 5.7 इंच। तो ये आप ध्यान रखिए, लेंथ भी हमने 11.5 पर लगाई है ये वाली, ठीक। और ये जो ये चौड़ाई है, जो विड्थ है, ये भी फाइव इलेवन पॉइंट फाइव पर ही हमने ली है। अब यहाँ से 1.5 इंच आगे बढ़ा देंगे और यहाँ पर हम शेप दे देंगे इस तरह से, और इसे सीधा नीचे तक मिला देंगे और दूसरी साइड भी हम नीचे तक इसे मिला देंगे। तो ये हमारे सिंपल तरीके से निशान लग गए हैं और इसी तरह से आपको निशान लगाए। ये हमारा हो गया जो हमारा फ्रंट भाग है, ठीक। अब ये हमारा बैक साइड का हो जाएगा, दो पल्ले हमारे वो हैं और दो ये। अब इसमें हमें क्या करना है, जैसे हमने कटिंग करके रख लिया है, अब जो बैक साइड है वो थोड़ी ज़्यादा वो बढ़ी हुई होती है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें बढ़ाना है टू इंच, ठीक। टू इंच हम यहाँ से बढ़ा देंगे और ये क्रोच एरिया की साइड से ही आपको बढ़ाना है, इतना आपको ध्यान रखना है। और इसे हम मिला देंगे यहाँ तक ऐसे, ठीक है, क्योंकि पीछे की साइड से थोड़ा उठा हुआ होना चाहिए ताकि हमें बैठने में दिक्कत ना हो। अगर आपका बहुत ज़्यादा साइज़ है या हैवी साइज़ है तो आप यहाँ पर टू पॉइंट फाइव भी ले सकते हो। अब ये जो ये है यहाँ पर, ये हम लेंगे वन पॉइंट फाइव इंच, ठीक, डेढ़ इंच हम यहाँ से बढ़ा देंगे और वन पॉइंट फाइव इंच हम सीधा ऐसे यहाँ से मिला देंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे करके हम यहाँ पर ये शेप दे देंगे। तो ये चौड़ाई जो हमारी ये भी 1.5 इंच आएगी, ये देखिए आप यहाँ पर, और यहाँ से हमें ये इस तरह से शेप दे देनी है, ठीक। तो ये तीन जगह से हमें नाप बढ़ाना है और फिर इसे सीधा नीचे तक मिला देना है। तो आप दोबारा समझ लें, टू इंच मैंने यहाँ से लिया है, ऊपर की साइड बढ़ा दिया है, ठीक। उसके बाद ये जो चौड़ाई है सामने से, ठीक, ये हमने 1.5 इंच बढ़ाई है, ठीक। ये टू इंच लिया है हमने यहाँ पर इस तरह से, और ये हमने 1.5 इंच लिया है नीचे तक, ठीक, ये, और 1.5 इंच हमने यहाँ तक लिया है और इसमें हम फिर इस तरह शेप दे देंगे ऐसे करके और इसे हम नीचे तक मिला देंगे। केवल यही आपको अलग करना है जो बैक पार्ट है, बाकी हमें सिंपल ऐसे ही कट कर देना है। और इतनी इस तरह से आपको दोनों में निशान लगा देने हैं। बहुत ही ईजी तरीका है। अब इसमें एक चीज़ और मैं आपको समझाऊंगी, ये जो यहाँ से ये वाली साइड होते हैं हमारे क्रोच एरिया वाली, इसमें हमारी सिलाई लगती है। तो कभी-कभी क्या होता है, जैसे हम पहनते हैं तो क्योंकि सिलाई की वजह से हल्का सा कपड़ा ऊपर खिंचता है, तो इसमें क्या होता है कि हल्का सा नीचे की साइड से खिंचा खिंचा महसूस हो या उठा उठा रहे तो ख़राब लगता है। तो उसके लिए आप क्या करें, यहाँ से नीचे से हाफ इंच बढ़ा दें, ठीक है, और तब आप इसे कटिंग करें। मैं क्या करती हूँ, मैं अलग से निशान नहीं लगाती हूँ, मैं कटिंग करते हुए ही हाफ इंच यहाँ से बढ़ा देती हूँ अंदर की साइड से, क्योंकि इस एरिया में हमारे सिलाई की वजह से खिंचाव आ जाता है थोड़ा, और अंदर की साइड से थोड़ा खिंचा खिंचा सा हमारा लगता है, उठा उठा सा हमारा Palazzo नीचे की साइड से रहता है, जो अंदर की साइड सिलाई जाती है, तो वो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होगी, ठीक है। या फिर सिलाई करते हुए आप इसे कर सकते हो, थोड़ा सा सिलाई यहाँ से कम करें या फिर हल्का सा आप कटिंग करते हुए हाफ इंच बढ़ा दें, बस आपको इतना करना है।
तो अभी देखिए कपड़ा मैंने ऐसे रख लिया, ये 2.5 मीटर है। ये हमारी इस तरह से खुली साइड है, मैंने इसे टू टू फोल्ड करके रख लिया है ऐसे, ठीक। और ये हमारा कॉटन का फैब्रिक है और ये नीचे की साइड से सबसे पहले हम निशान लगा देंगे। ये हमारा टेढ़ा मेढ़ा होता है थोड़ा, तो इसलिए यहाँ पर निशान लगाने हमें ज़रूरी होते हैं ताकि बाकी निशान हमारे बिल्कुल सीधे लगे। तो यहाँ से आपको निशान लगाना है जितना आपको फोल्ड करना है, ठीक। कुछ लोग ज़्यादा चौड़ा फोल्ड करना पसंद करते हैं, कुछ लोग कम। तो यहाँ पर वन इंच का मैं फोल्ड करूँगी केवल नीचे, ठीक। और ये जो बंद साइड है यहाँ से मैं क्रोच एरिया का निशान लगाऊँगी, नीचे की साइड से मैं हाफ इंच ज़्यादा लेकर के कटिंग करूँगी ताकि नीचे की साइड से जो हमारा Palazzo है वो खिंचा खिंचा महसूस ना हो, ठीक। अब यहाँ से हम लेंथ लेंगे अपनी Palazzo की, तो यहाँ से हम लेंथ ले लेंगे। थर्टी फाइव हमारी लेंथ थी तो थर्टी फाइव पर हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। अब ये सीधा मैंने इस तरह से निशान लगा दिया, लेंथ का निशान लगा के आपको ये सीधा इस तरह से लगा देना है। अब यहाँ पर हम इसमें बेल्ट का निशान लगाएंगे। बेल्ट क्योंकि मैं full elastic वाली बनाऊंगी तो मैं इसमें अलग से अटैच नहीं करूंगी, इसी में मैं बेल्ट का निशान लगाऊंगी। तो ये जो हमारी इलास्टिक है वो यहाँ पर वन इंच की है। आपको अपनी इलास्टिक के हिसाब से ही अपनी यहाँ पर बेल्ट का निशान लगाना है, क्योंकि इलास्टिक अलग अलग जगह पर अलग अलग चौड़ाई की आती है। तो ये जो चौड़ाई है ये वन इंच है। वन इंच यहाँ पर हम इस तरह से रख के देखेंगे और हाफ इंच हम अंदर की साइड रखेंगे जो हम फोल्ड करेंगे, ठीक। तो ये हम यहाँ पर वन पॉइंट फाइव इंच अलग से लेंगे, ठीक। हमने निशान जो लगाया हुआ है लेंथ का, उसके बाद मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच अलग से लिया है, ठीक है, क्योंकि वन इंच की हमारी यहाँ पर इलास्टिक है और हाफ इंच हम अंदर फोल्ड के लिए लेंगे। तो आपकी जितनी भी इलास्टिक की चौड़ाई है उसमें आपको हाफ इंच अलग से लेना है, ठीक। और तब आपको ये निशान लगा देना है। तो इस तरह से हम इसे सीधा मिला देंगे। तो ये देखिए मैंने निशान इस तरह से लगा दिया है। अब ये जो चौड़ाई है हमारे कपड़े की टोटल, ये हम देखेंगे ये पूरी चौड़ाई कितनी है और इसके बिल्कुल सेंटर में हाफ में हम नाप करके निशान लगा देंगे, ठीक। जितना भी आपके कपड़े की चौड़ाई है वो चाहे कितनी भी हो, इसमें आप मत जाइए, कम हो ज़्यादा हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितनी भी होगी उसके बिल्कुल सेंटर में उसके हाफ आपको नापना है और तब आपको यहाँ पर निशान लगा देना है। मान लीजिए ये टोटल चौड़ाई ट्वेंटी है तो आपको टेन पर यहाँ पर ये निशान लगाना है, ठीक। अब इसी तरह से हम नीचे तक पूरे में नाप करके निशान लगा देंगे, क्योंकि सेंटर का ध्यान रखकर ही हमें यहाँ पर ये निशान लगाने हैं, तो इसलिए हम पहले सेंटर में निशान लगा देंगे।
ठीक, तो ये हमने निशान इस तरह से लगा दिए हैं। अब यहाँ पर हम लेंगे अपना क्रोच एरिया का, जैसे आसन का हमें जो मेज़रमेंट मैंने अभी आपको समझाया था चार्ट में बना के, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर लेना है। अब हमारा जो हिप का है, आपके चाहे कितने भी हिप हो, हमारा यहाँ पे हिप साइज़ है थर्टी सिक्स, उसे हम डिवाइड करेंगे फोर से तो आएगा नाइन, नाइन में हम two point five inch plus करेंगे तो आएगा हमारा इलेवन पॉइंट फाइव। तो हमें यहाँ से इलेवन पॉइंट फाइव पर नाप करके लेंथ ले लेनी है। ठीक, बेल्ट का एरिया छोड़ करके तब हम यहाँ पर 11.5 पर निशान लगाएंगे। दूसरी साइड भी इसी तरह से लगा लेंगे, ठीक, और इसे सीधा मिला देंगे। और अगर हैवी साइज़ है तो आप यहाँ पर थ्री इंच या थ्री पॉइंट फाइव इंच भी ले सकते हो। वैसे ये इस तरह से आप बनाते हो तो काफ़ी लूज़ रहता है, तो इसमें आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है, पर फिर भी हैवी साइज़ हो तो आप यहाँ पर थ्री इंच भी ले सकते हो। अब 11.5 इंच का ही हमें यहाँ पर नीचे भी लगाना है। 11.5 इंच को आपको डिवाइड करना है टू से, उसे हम हाफ करेंगे तो यहाँ पर हमारा आएगा 5.7 इंच। ठीक, तो आप इस तरह से भी, इस तरह से भी आप देख करके हाफ कर सकते हो इंची टेप से भी। तो यहाँ पर हम रखेंगे, यहाँ पर हम रखेंगे 5.7 इंच, यहाँ पर भी हम 5.7 इंच पर ये दोनों निशान लगा लेंगे। ठीक, ये टोटल हमारा हो जाएगा 11.5 इंच। लेंथ हमने यहाँ पर ली है 11.5 इंच। ठीक, और इसी तरह से ऊपर भी एक बार हम नाप करके निशान लगा देंगे ऐसे। मैं दोनों साइड इसलिए निशान लगाती हूँ ताकि जो हमारी जो निशान है वो टेढ़े मेढ़े ना जाए, बिल्कुल सीधे लगे। तो इस तरह से दूसरी साइड पे हम निशान लगा देंगे। ठीक, तो ये हमारे निशान हो गए हैं, इसे हम ऊपर तक मिला देंगे। ठीक, तो ये हमने निशान यहाँ पर लगा लिए हैं। अब यहाँ पर हम 1.5 इंच बढ़ाएंगे आसन के लिए। हैवी साइज़ है तो आप यहाँ पर 2 इंच या 2.5 इंच तक बढ़ा सकते हो। नॉर्मल साइज़ में आप यहाँ पर केवल 1.5 इंच बढ़ाएं, ये काफ़ी लूज़ रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो शेप हमने ऐसे दे दी है। अब इसे नीचे तक हम यहाँ तक मिला देंगे, क्योंकि मुझे नीचे से चौड़ाई पूरी चाहिए। ठीक है, काफ़ी मुझे ये चौड़ा रखना है, इसलिए मैंने फुल लिया है। आप कम करना चाहते हो तो कम भी यहाँ पर कर सकते हो। अब इसे हम ऊपर की साइड यहाँ रखेंगे और यहाँ से चौड़ाई बढ़ा देंगे इस तरह से। ठीक, तो ये दूसरी साइड भी हमने इस तरह से लगा दिया है, दोनों साइड हमने निशान ऐसे लगा दिए हैं और इसे अब हम कट कर देंगे।
निशान के ऊपर ऊपर बिल्कुल इस तरह से कट कर देंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है ये Palazzo बनाने का। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें एक बार और आपका Palazzo कैसा बना आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसके साथ जो कुर्ती की वीडियो है वो मैंने इससे पहले अपलोड की है, लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो और वीडियो की भी, आप कुर्ती की भी वीडियो देख सकते हो। ठीक, अब इसके बाद हम बैक पार्ट में भी कटिंग करेंगे। ये मैंने इस तरह से टू फोल्ड करके दोबारा से कपड़ा रख लिया है और ये पार्ट मैंने इसके ऊपर ऐसे रख दिया है। ठीक, बिल्कुल सेंटर में अच्छे से रख लिया है। अब यहाँ पे हम जो हमारा क्रोच एरिया था, ठीक है, ये जो हमारा आसन का एरिया है, यहाँ पर हम ऊपर से बढ़ा देंगे। तो मैंने टू इंच यहाँ पर बढ़ाया था, तो टू इंच मैं यहाँ से निशान लगा दूँगी ऐसे, और इसे हम इस तरह से मिला देंगे। ठीक, ये हमने बढ़ा दिया है और यहाँ तक मिला दिया है। अब यहाँ से 1.5 इंच बढ़ाएंगे, इसे हम सीधा नीचे तक मिला देंगे। ये मैंने चार्ट बना के भी दिखाया है, वो इसलिए दिखाया ताकि आप बहुत ही अच्छे से समझ सको, यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम आपको समझने में आए तो। तो 1.5 इंच हम यहाँ से भी बढ़ा देंगे। तीन साइड से हमें यहाँ पे नाप लेना होता है और इसे सीधा हम नीचे तक मिला देंगे। ठीक, इस तरह से शेप दे करके नीचे तक हमने मिला दिया है। इसे हम बिल्कुल उतना ही रखेंगे, यहाँ से कोई चेंजेस नहीं करेंगे। जो हमारे निशान आएंगे वो केवल हमारे आसन की साइड से, उस साइड से ही आएंगे। ठीक, तो अब हम इसे कट कर देंगे। तो यहाँ से आपको ये सीधा ऊपर तक कट कर देना है। सीधा हम निशान के ऊपर ऊपर ही कटिंग इसमें कर देंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से हमारी ये कटिंग हो जाएगी। इसके अलावा और कोई भी इसमें कटिंग नहीं है। और इससे पहले ही मैंने Palazzo की वीडियो अपलोड की है, उसमें मैंने आपको पॉकेट वाला Palazzo बनाना सिखाया है। अगर आपको देखना है तो उसका लिंक भी मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से पॉकेट वाला Palazzo भी बनाना सीख सकते हो। तो ये देखिए दोनों पार्ट की हमारी ये इस तरह से कटिंग हो गई है। अब यहाँ से हम सिलाई करना शुरू करेंगे। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है, ठीक। अब यहाँ से इस जगह से हम यहाँ से सिलाई करना शुरू करेंगे और ऊपर तक कर देंगे। तो ये जो सिलाई है ये हमें हाफ इंच की दूरी पर लगानी है। ऐसे हाफ हाफ इंच की दूरी पर हम ये सिलाई लगा देंगे। पहले ये हम फ्रंट पार्ट में लगाएंगे, उसके बाद हम बैक पार्ट में इसी तरह से सिलाई लगाएंगे। और इसके साथ ही हम बैक पार्ट में भी इसी तरह से आसन सिल देंगे।
ये हाफ हाफ इंच पर आपको ये सिलाई लगानी है। ठीक, अब ये सिलाई लगाने के बाद आपको ये सिलाई बिल्कुल पक्की करनी है, क्योंकि उठने बैठने से काफ़ी कुछ कपड़े ऐसे होते हैं कि सिलाई निकल जाती है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर एक और सिलाई लगा लेनी है। इससे क्या होगा, आपका जो ये सिलाई है वो बिल्कुल पक्की हो जाएगी। ठीक, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और सिलाई नहीं निकलेगी। इस तरह से हम इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे, दोनों साइड हमें ऐसे लगा देनी है। इसके साथ ही आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सजेशन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। और Facebook page का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इंस्टाग्राम का पेज भी है, आप मुझे वहाँ पर फॉलो कर सकते हो, अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हो, या फिर आपकी कुछ भी स्पेशल डिमांड है कि मैं किसी पर्टिकुलर ड्रेस के ऊपर वीडियो बनाऊँ तो आप मुझे वहाँ पर बता सकते हो और फ़ोटोज़ भेज सकते हो। तो इस तरह से मैंने यहाँ तक यहाँ पर ये इस तरह से सिलाई लगा दी है। इससे क्या होता है, हमारी सिलाई बिल्कुल पक्की हो जाती है और ये जल्दी से नहीं निकलती है। तो ये हमारी सिलाई हो गई है। ठीक, अब हमने दोनों पार्ट को एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखा है। ठीक है, ऐसे करके फ्रंट और बैक को। अब यहाँ पर हम इस तरह से पकड़ेंगे और नीचे की साइड से, ये देखिए पोंचे की साइड से यहाँ से हम इसमें सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो नीचे की साइड से पकड़ करके हमें कपड़ा इसमें सिलाई लगानी शुरू करनी है। और Palazzo में आपको ध्यान रखना है, जब आप सिलाई कर लें उसके बाद आप इसमें इंटरलॉक ज़रूर करें। इससे क्या होता है कि हमारी जो कपड़ा है उसकी मजबूती बनी रहती है, सिलाई वगैरह नहीं निकलती है। ठीक, तो आप ज़रूर कर लें याद से। तो ये ऊपर तक मैंने ऐसे सिलाई कर दी है। ठीक है, ये एक साइड अभी मैंने की है और दूसरी साइड भी हमें इसी तरह से सिलाई कर देनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमने ये सिलाई कर दी है। दूसरी साइड भी हम सिलाई कर लेंगे बाहर की साइड से। अब हमारे Palazzo के अंदर की वाली हम सिलाई करेंगे। ये अंदर वाली सिलाई है, ये भी हमें हाफ इंच की दूरी पर ही करनी है।
और इस तरह से Palazzo बनाना बहुत आसान है, सिंपल सिंपल सिलाई आपको करनी है और बहुत ही आसानी से आप ये Palazzo बनाना सीख सकते हो। तो इस वीडियो को देखकर आप जब Palazzo बनाओगे तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपका जो Palazzo है वो कैसे बना है। और ये जो Palazzo होता है ये आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, कुर्ती के साथ बहुत अच्छे से ये लुक आता है इसमें पहन करके। और क्योंकि समर है तो समर में हम ढीले ढाले कपड़े ही पहनना पसंद करते हैं, तो आप इस तरह से कुर्ती के साथ बनाइए, ये देखने में बहुत अच्छा लगता है और कंफर्टेबल भी बहुत ज़्यादा रहता है। तो यहाँ से इस तरह से ये अंदर की साइड में हम इस वक्त पे सिलाई लगा रहे हैं और ये सिलाई आपको नीचे तक लगा देनी है इसी तरह से। तो पूरा नीचे तक हम ये सिलाई लगा देंगे। अब इसके बाद ये देखिए, अब हम यहाँ पर अपनी बेल्ट लगाएंगे, ठीक। अब ये जो ये है हमारे, हमने यहाँ पे 1.5 इंच लिया था, ठीक, और इसे हमें ऐसे फोल्ड करना है और हाफ इंच हमारा अंदर की साइड फोल्ड होगा। तो ये देखिए यहाँ पर मैं इस तरह से निशान लगा दूंगी डेढ़ इंच पर पूरे में। तो इसमें क्या होगा कि जब आप बेल्ट बनाओगे तो जो आप फोल्ड करते हो तो उसमें हल्का सा भी टेढ़ा मेढ़ा ऊपर नीचे नहीं जाएगा। आप बिगनर हो तो आपके लिए बेस्ट और बेस्ट ट्रिक है कि आपको इस तरह से अगर आप निशान लगाओगे तो आपकी कभी भी बेल्ट में हल्की सी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मैंने ये कपड़ा सीधा कर लिया है और मैंने यहाँ पर 1.5 इंच का निशान चारों तरफ लगा लिया है नाप करके, ठीक। चारों तरफ आप ये राइट साइड मैंने लगाया है, अंदर की साइड तो है ही निशान हमारा, पर ये मैंने राइट साइड लगाया। अब मैंने दोबारा से इसे कपड़े को उल्टा कर लिया है, ठीक। अब इसका फ़ायदा देखिए, हाफ इंच हम यहाँ पर फोल्ड करेंगे और फिर वन इंच हम जब ऐसे फोल्ड करके इसमें सिलाई करेंगे तो हमें यहाँ पर दिख रहा है कि हमें कितना ये फोल्ड करना है, क्योंकि हमने राइट साइड में पूरे में निशान लगा लिए हैं डेढ़ इंच नाप करके। तो इस तरह से आपको यहाँ से सिलाई करनी शुरू करनी है और थोड़ा सा हम यहाँ पर जगह छोड़ देंगे अपनी इलास्टिक डालने के लिए, ठीक। तो इस तरह से आपको बेल्ट बनानी है। बेल्ट बनाने का बहुत अच्छा तरीका है और अगर आप बिगनर हो तो आप इसी तरह से ट्राई करें और फिर मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये तरीका कैसा लगा। तो यहाँ से हम इसमें सिलाई करना शुरू करेंगे। हाफ इंच हम अंदर फोल्ड करेंगे और बस इसमें सिंपल हमें सिलाई लगा देनी है। चारों तरफ हम इसी तरह से सिलाई लगा देंगे। बस थोड़ा सा हम आगे जगह छोड़ेंगे जिसमें हम अपनी इलास्टिक डालेंगे उसके लिए। बस इसी तरह से हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है पूरे में। तो ये देखिए मैंने सिलाई इसमें लगा दी है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर जगह छोड़ दी है ताकि मैं इसमें इलास्टिक डाल सकूँ।
तो इलास्टिक आपको कितनी लेनी है? देखिए मैंने इलास्टिक ली है। अब इलास्टिक की चौड़ाई कितनी होगी? हमारी कमर है थर्टी वन, ठीक। थर्टी वन का हमें, थर्टी वन में से हमें केवल तीन इंच कम करने हैं। थ्री इंच कम करके हम यहाँ पर अपनी जो इलास्टिक है उसकी लेंथ लेंगे। जितनी भी आपकी कमर हो उसमें से आपको केवल तीन इंच कम करने हैं और तब आपको ये लेंथ लेनी है, ठीक। अब इसे हम इस तरह से अंदर डाल देंगे इसके। सेफ्टी पिन से बहुत ही इजी रहता है, अगर आप किसी और चीज़ से डालना चाहो तो डाल सकते हो, मैं सेफ्टी पिन से ही डालती हूँ। तो ये मैंने दूसरी साइड निकाल दिया। अब इस तरह से हम एक दूसरे के ऊपर इसे रखेंगे और इसमें पक्की सिलाई लगा दें। कम से कम तीन से चार आप इसमें सिलाई लगाएँ ताकि ये हमारी बिल्कुल सिलाई पक्की हो जाए, ठीक। इसे क्या, क्योंकि सारा प्रेशर हमारे इलास्टिक के ऊपर ही रहता है तो ये सिलाई आपकी अच्छे से होनी चाहिए ताकि हमारी सिलाई ना निकले। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ये सिलाई लगा दी है और ये देखिए तीन से चार सिलाई मैंने यहाँ पर लगाई है। अब इस तरह से हम इसे खींच करके बिल्कुल बराबर कर लेंगे, ठीक, इस तरह से। अब ये जो हमने जगह यहाँ पर छोड़ी थी इलास्टिक डालने के लिए, अब इसे भी हम बंद कर देंगे, इसमें हम सीधी सिलाई लगा देंगे। इस तरह से सिलाई हम इसमें कर देंगे। तो ये हमने इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगा दी है। ये हमारी बेल्ट इसमें लग गई है। अब एक फाइनल सिलाई हम इसमें लगाते हैं। सबसे पहले हम इसे एडजस्ट कर लेंगे अच्छे से और फिर बीच में यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। आप खींच करके बिल्कुल चारों तरफ से कपड़ा बराबर कर दें, ठीक। और उसके बाद हम नीचे की साइड ये वाला जो है हमारा पोंचा, ये भी हम ऐसे फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे, ठीक। अब मैं आपको मेन सिलाई करके दिखाती हूँ। इसमें हमें क्या करना है, यहाँ पर खींच खींच के आपको इसमें सिलाई लगानी है, ठीक। ऐसे करके हल्का सा खिंचाव दे करके आपको इसमें सिलाई लगानी है, ऐसे बीच में ऐसे करके। तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा और ये हमारी बिल्कुल बेल्ट रेडी हो जाएगी। तो इसमें फुल पूरी सिलाई करने के बाद मैं आपको इसे दिखाऊंगी, ठीक। सिलाई हो गई है, ये देखिए सिलाई होने के बाद ये कुछ इस तरह से हमारी बेल्ट रेडी हो जाएगी। और इसके बाद नीचे से हम इसे फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। हमारे जो पोंचे थे उसे भी हम नीचे से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए नीचे की साइड से है और यहाँ से ये जो हमारी खिंचाव वाली, यहाँ से खिंचाव आता है तो आपको मैंने तरीका बताया, या तो आप पहले ही इसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा रखें, ठीक है, या फिर आप सिलाई करते हुए ही इसमें थोड़ा सा कम यहाँ से फोल्ड करें और चारों तरफ आप इसमें सिलाई लगा लें। और दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी कि हमारा Palazzo कैसा लगेगा, ठीक। यहाँ से मैं ऐसे इस तरह से टू फोल्ड करके ऐसे करके यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है और पोंचे तैयार कर लेने हैं, ठीक। तो मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ।
तो देखिए हमारा Palazzo कुछ इस तरह से रेडी हुआ है बन करके। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद।